बुलेटिन की शुरुआत करेंगे, पूरे छत्तीसगढ़ की खबर आप तक पहुंचाएंगे और शुरुआत सबसे पहले एक बड़ी खबर से यहां करते हैं। बता दें कि छत्तीसगढ़ विधानसभा के बजट सत्र का आज तीसरा दिन है। राज्यपाल के अभिभाषण पर आज कल होगी चर्चा। विपक्ष अभिभाषण पर चर्चा के दौरान सदन में कर सकता है हंगामा। तो मुख्यमंत्री भूपेश बघेल छह तारीख को पेश करेंगे बजट और आज लोक स्वास्थ्य मंत्री रुद्र कुमार गुरु, उद्योग मंत्री कवासी लखमा और उच्च शिक्षा मंत्री उमेश पटेल अपने विभागों से जुड़े प्रश्नों का यहां पर उत्तर भी देंगे। और ज्यादा जानकारी के साथ आपको बता दें कि संवाददाता नितिन नामदेव हमारे साथ जुड़े हुए हैं। नितिन का रुख करते हैं। नितिन, महत्वपूर्ण जानकारी सामने आ रही है। छत्तीसगढ़ विधानसभा के बजट सत्र का आज तीसरा दिन है। राज्यपाल के अभिभाषण पर आज और कल चर्चा होगी और क्या कुछ जानकारियां अपडेट सामने निकल कर आ रही है?
जी देखिए, आज विधानसभा सत्र का आज तीसरा दिन है, बजट सत्र का आज तीसरा दिन है। आज से तीन दिन बाद मुख्यमंत्री भूपेश बघेल अभिभाषण पढ़ेंगे, जिसमें साफ तौर पर छत्तीसगढ़ के राज्य का बजट का पिटारा खुलेगा, जिसको लेकर लगातार विपक्ष लगातार, चाहे आवास के मुद्दे को लेकर हो, नक्सल मुद्दे को लेकर हो, चाहे कानून व्यवस्था को लेकर हो, लगातार विपक्ष घेरता नजर आ रहा है। वहीं आपको बता दें कि राज्यपाल का अभिभाषण जो सबसे पहले दिन एक मार्च को शुरू हुआ था, उसको लेकर लगातार हंगामे के आसार बने थे। उसको लेकर आज विपक्ष जो राज्य सरकार को घेरता नजर आएगा और विपक्ष इस पर जो है स्थगित लाने की भी स्थगित भी ला सकता है। तो निश्चित तौर पर एक बड़ा आज सदन का गरमाता हुआ नजर आएगा और लगातार आवास के मुद्दे को लेकर हो भाजपा लगातार आज फिर भी सरकार को लगातार घेरते हुए नजर आएगी। वहीं आपको बता दें कि आज जो जल मंत्री है रुद्र गुरु और वन मंत्री है मोहम्मद अकबर और जो उद्योग मंत्री है कवासी लखमा, वो लगातार विपक्ष के सवालों का जवाब देते नजर आएंगे। किस प्रकार के काम रहे, जो लगातार विधायक है, जो मंत्री है, वो जो लगातार उनसे सवाल करेंगे, उनके सवालों के जवाब देते हैं तीनों मंत्री लगातार नजर आएंगे। इन तीनों मंत्री से लगातार सिलसिलेवार तरीके से सवाल होगा। तो निश्चित तौर पर आज लगातार एक बड़ा जो मंत्री है वो लगातार सवालों को जवाब देते नजर आएंगे। वहीं आपको बता दें, कल जैसे कि देखा कि कल जो है लगा बस्तर की बस्तर को लेकर मुख्यमंत्री और पूर्व मुख्यमंत्री रमन सिंह आमने सामने हुए। वहीं नारायण जो यहाँ के नेता प्रतिपक्ष हैं, उन्होंने जो है जल योजना को लेकर सवाल उठाए थे। वहीं लगातार इस प्रकार के जो है गतिविधि देखी गई, तो वो निश्चित तौर पर आज विधानसभा में जो है स्थगित भी लाए जा सकते हैं राज्यपाल के भाषण को लेकर, और लगातार जो तीन मंत्री है वो अपने सवालों के जवाब देंगे। तो देखना होगा किस प्रकार का आज विधानसभा सत्र होगा। जी।
ठीक है नितिन।